हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Lava Z twenty one Android mobile phone में आप जो है नोटिफिकेशन vibration setting को आप डिसेबल कैसे कर सकते हैं, यानी ऑफ कैसे कर सकते हैं, ठीक है। और ये नोटिफिकेशन vibration setting जो है ना डिसेबल होने के बाद ये सेटिंग कैसे काम करती है, आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पर जो है वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन में सेटिंग पेज आपको ओपन करना है, ठीक है। सेटिंग पेज ओपन कर लीजिए। सेटिंग पेज में आपको जो है ना नीचे आना है, यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा ये एक्सेसिबिलिटी का। एक्सेसिबिलिटी पे सिलेक्ट करना है आपको। अब यहाँ पर एक्सेसिबिलिटी के इस पेज में आपको नीचे आना है, यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा ये vibration एंड हैप्टिक स्ट्रेंथ, ठीक है। इसे आपको जो है सिलेक्ट करना है। यहाँ पर आपको जो है अगले पेज में ऑप्शन मिलेगा नोटिफिकेशन vibration, इसे इसे आपको सिलेक्ट करना है। यहाँ पर इसके नोटिफिकेशन vibration के इस पेज में आपको सेकंड ऑप्शन सेलेक्ट करना है ऑफ का। ऑफ पे सिलेक्ट करेंगे तो ऑफ के सामने वाले सर्कल पे आपका टिक मार्क लग जाएगा इस तरीके से, यानी कि आपकी नोटिफिकेशन setting जो है नोटिफिकेशन vibration setting आपकी डिसेबल हो जाएगी, ठीक है। अब ये नोटिफिकेशन vibration setting जो है ना डिसेबल होने के बाद ये सेटिंग कैसे काम करती है ये <coughs> ये मैं आपको समझा देता हूँ। जब भी आपके मोबाइल फ़ोन पे कोई भी नोटिफिकेशन रिसीव होगा ना, कोई भी नोटिफिकेशन आएगा आपके मोबाइल फ़ोन पे, तो आपका मोबाइल फ़ोन जो है ना वो वाइब्रेट नहीं करेगा, सिर्फ sound क्रिएट करेगा नोटिफिकेशन की, ठीक है। ये सेटिंग जो है ना ऑफ करने से आपका नोटिफिकेशन जब भी रिसीव होगा आपके फ़ोन पे तो ये आपका फ़ोन जो है ना वाइब्रेट नहीं करता है, ठीक है। तो ये setting जो है ना डिसेबल करने के बाद कुछ इस तरीके से काम करती है आपके Lava Z twenty one Android mobile phone में, ठीक है। अब मैं आपको जो है ना ये नोटिफिकेशन vibration setting को ढूँढने का एक शॉर्टकट तरीका भी बता देता हूँ आपके मोबाइल फ़ोन में, ठीक है। इसके लिए आपको करना क्या होगा, आपको अपने मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है, ठीक है। सेटिंग पेज में आपको सबसे ऊपर ये सर्च setting का ऑप्शन मिलेगा, इसे सेलेक्ट करना है। यहाँ पर आपको सर्च बार में टाइप करना है नोटिफिकेशन vibration, ठीक है, इस तरीके से नोटिफिकेशन vibration. तो आपको जो है ना नीचे की साइड ये ऑप्शन शो हो जाएगा नोटिफिकेशन vibration, ठीक है। इसे आपको जो है सिलेक्ट करना है। <clears throat> इससे क्या होता है, आपका मोबाइल फ़ोन आपको डायरेक्ट इस सेटिंग पेज में लेकर आ जाता है और इस सेटिंग को हाईलाइट करता है। तो ये एक शॉर्टकट तरीका है इस सेटिंग को ढूँढने का आपके मोबाइल फ़ोन में।